जैसा कि हम देख रहे हैं कि पिछले एक साल में CM RISE में कई सारी अकेडमिक पहले की गई है, कई कई सारी अकेडमिक गतिविधियाँ हुई है और कई सारी ट्रेनिंग्स कराई है हमने स्कूल लीडर्स की। तो इन गतिविधियों की, इन ट्रेनिंग्स के प्रभावों को जांचने के लिए निष्पक्षता से एक थर्ड पार्टी असेसमेंट कराया जा रहा है। इस मूल्यांकन को करने के लिए या ये एग्जाम करने के लिए एक संस्था जिसका नाम है centre for science of student learning, उसको सिलेक्ट किया गया है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा, जो ये पूरा असेसमेंट डिजाइन करके कंडक्ट करेगी। आ, इस मूल्यांकन का निष्पक्ष रूप से होना बहुत ही आवश्यक है। अभी तक हमने बहुत सारी ट्रेनिंग में ये देखा है कि हम चाहते हैं कि क्लासरूम प्रिंट रिच हो जाए, teachers teacher learning material use करें, टीचर जो है अपने स्टूडेंट्स को फीडबैक दे या स्कूल लीडर्स अपने टीचर्स को फीडबैक दे, मॉर्निंग मीटिंग हो, सर्कल टाइम हो, तो इन गतिविधियों के प्रभावों को डायरेक्टली स्टूडेंट लर्निंग से आ, मतलब देखने के लिए कि उनका ये जो गतिविधियाँ हो रही है, नई तरीके का क्लासरूम का वातावरण हो रहा है, उससे क्या बच्चों की पढ़ाई पे या बच्चों की लर्निंग पे वास्तविकता में कोई चेंज आया है, कोई बदला बदलाव आया है। इस बदलाव को सटीक रूप से समझने के लिए और आगे की दिशा तय करने के लिए कि आगे किन गतिविधियों को ज्यादा कराना चाहिए, किन्हें कम कराना चाहिए, ट्रेनिंग में किस चीज का ज्यादा महत्व है, इस पूरी चीज को समझने के लिए और आगे की ट्रेनिंग सही से करने के लिए ये बहुत जरूरी है कि निष्पक्षता से ये जांच जो है हो, निष्पक्षता से हमें पता चले कि बच्चों का लर्निंग लेवल क्या है। इसीलिए अभी सितंबर में जो है एक बेसलाइन हो रहा है। अगर हम आगे बढ़ेंगे तो हम बोर्ड रिजल्ट को देखते हैं थोड़ा सा। अगर हम देखेंगे बोर्ड रिजल्ट और उसका कंपैरिजन करेंगे तो हमें पता चलेगा कि CM RISE स्कूलों में 2022 से 2023 में टेंथ ग्रेड के रिजल्ट जो है उसमें पहले 51% स्टूडेंट्स जो है पास हुए थे और 2023 में 68% स्टूडेंट्स जो है पास हुए हैं। करीब करीब 17% का जो है चेंज आया है, you know positive change आया है। और वैसे ही अगर हम बाकी स्टेट का एवरेज पास परसेंट देखें तो केवल 55% से लेकर 62% तक वो चेंज सिर्फ 6% का है।
इससे हमें शायद एक बहुत ही निष्पक्षता से पता चलता है कि अच्छा बच्चों पर प्रभाव तो पड़ रहा है और वो प्रभाव जो है सकारात्मक है, वो प्रभाव पॉजिटिव है और हम शायद सही दिशा में ट्रेनिंग करा रहे हैं या सही दिशा में जो है CM RISE स्कूल में जो प्रोग्राम हम करा रहे हैं वो सही है। वैसे ही इसी निष्पक्षता से, इसी प्रक्रिया से जो है अब हमें टेंथ का रिजल्ट पता चलता है क्योंकि उसका एग्जाम जो है स्टैंडर्डाइज है, उसका एग्जाम जो है इन्विजिलेटर्स बाहर से आते हैं, कॉपीज बाहर चेक होती है और एक ही प्रकार का एग्जाम पूरे स्टेट में सारे बच्चों का होता है। तो हम एक तरीके से ये कंपैरिजन या ये नंबर जो है इस्टेब्लिश कर पाते हैं। पर यही चीज ग्रेड तीन के बच्चे, कक्षा तीन के बच्चे या कक्षा छह के बच्चे कहाँ हैं, उनका लेवल कैसा है, एक समन्वय रूप से, एक ही रूप से उनकी जांच जो है नहीं हो पाती है। तो हमें पता ही नहीं चलता है कि उनका ग्रोथ जो है पॉजिटिव डायरेक्शन में हो रहा है, नेगेटिव डायरेक्शन में हो रहा है, क्या उनके लर्निंग लेवल में इम्प्रूवमेंट आया है, क्या हमें गतिविधियों में कुछ और चेंज करने की जरूरत है। तो इसीलिए जो है ये असेसमेंट बहुत ही ज्यादा जरूरी है हमारे लिए और इस असेसमेंट का निष्पक्षता से होना, ऑनेस्टी से होना बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि हम सटीक रूप से पता कर पाए कि एग्जैक्टली बच्चे कहाँ हैं और हम कहाँ उनको पहुंचाना चाहते हैं। अगर हम आगे बढ़ेंगे और इस असेसमेंट का थोड़ा ओवरऑल जानकारी देखेंगे तो हमें ये पता चलेगा कि जो असेसमेंट है आ, वो जो है 212 CM RISE विद्यालयों में हो रहा है। तो पूरे स्टेट में ये सारे विद्यालयों में नहीं हो रहा है, ये केवल और केवल 212 CM RISE विद्यालयों में हो रहा है और जो है 29 CM RISE जनजातीय विद्यालयों में हो रहा है। इसी के साथ साथ 21 नॉन CM RISE विद्यालयों में भी बेसलाइन कराया जा रहा है। ये एग्जाम एग्जामिनेशन जो है वो सैंपल बेसिस पे हो रहा है, तो इसीलिए सारे विद्यालय या सारे CM RISE विद्यालयों में नहीं हो रहा है, केवल चुने गए विद्यालयों में ही ये बेसलाइन हो रहा है। अगर हम देखेंगे तो सितंबर में बेसलाइन होगा तथा फरवरी में एंडलाइन किया जाना है। इसमें से सब्जेक्ट क्या क्या है? कक्षा तीन छह में भी हिंदी, अंग्रेजी और गणित, कक्षा नौ में भी हिंदी, अंग्रेजी, गणित तथा साइंस भी है। अगर हम देखेंगे तो इस परीक्षा का जो परिणाम है व्यक्तिगत स्कूल के स्तर पर नहीं दिखाया जाएगा, इसका आकलन स्कूल के स्तर पर या विद्यार्थी के स्तर पर नहीं होगा, केवल और केवल राज्य स्तर पर ही हमें पता चलेगा कि एवरेज बच्चों का जो लेवल है वो क्या है, बच्चों के कौन से वीक स्पॉट्स हैं या कौन से स्ट्रॉन्ग स्पॉट्स हैं, या वो क्या क्या उनमें ग्रोथ आ रहा है बेसलाइन से एंड लाइन तक लेके। तो इस बात से बिल्कुल।